इस दुनिया में कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जिसके पास कोई प्रॉब्लम ना हो, और इस दुनिया की कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है जिसका कोई सॉल्यूशन ना हो, बशर्ते कि रास्ता बिल्कुल जायज़ होनी चाहिए। पर बावजूद इसके लोग अपने प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए गलत रास्तों का चुनाव कर लेते हैं, जिसका नतीजा उसके पूरे परिवार को भुगतना पड़ता है। आज की कहानी में भी सेम कुछ ऐसी होता है, जिसकी वजह से ना सिर्फ एक महिला बल्कि उसके दो बच्चे भी हमेशा के लिए इस दुनिया को छोड़ के चले जाते हैं। नमस्कार, आदाब, मैं हसमुद्दीन और आप देख रहे हैं Safar Crime Tak. आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने वाला हूं, दरअसल ये घटना है राजस्थान प्रदेश की। राजस्थान का एक जिला पड़ता है हनुमानगढ़ और इसी हनुमानगढ़ का एक थाना पड़ता है पल्लू। पल्लू थाने के अंतर्गत एक गांव आता है थिराना और इसी थिराना गांव का रहने वाला फताराम, जिसकी उम्र है 28 साल। फताराम की पत्नी का नाम मेहर, मेहर जिसकी उम्र है 25 साल। फताराम के टोटल दो बच्चे हैं, जिसमें एक बेटा और एक बेटी। फताराम जो कि मेहनत मजदूरी का काम करता है, थोड़े बहुत पैसे कमाता है और अपने परिवार के साथ बड़ी मुश्किल से गुजारा करता है। बात कर रहा हूँ मैं 8 अगस्त 2014 की रात्रि के वक्त। फताराम का पूरा परिवार एक साथ खाना खाता है और खाना खाने के बाद सो जाता है। लेकिन अगली सुबह जब फताराम उठता है तो देखता है कि उसके घर में ना तो उसकी बीवी है और ना ही उसके दोनों बच्चे हैं। उसके बाद से फताराम अपनी पत्नी और अपने बच्चों की हर जगहों पर तलाश करता है, लेकिन इसके बावजूद भी ना तो फतेहराम की पत्नी के बारे में कुछ पता चलता है और ना ही उसके दोनों बच्चों के। देखते ही देखते पूरे दिन का समय गुजर जाता है। आखिरकार अगले दिन 10 अगस्त को फतेहराम सुबह सुबह नज़दीकी थाने में जाता है और अपनी पत्नी और बच्चों का गुमशुदगी का रिपोर्ट दर्ज करा देता है। पुलिस जब गुमशुदगी का रिपोर्ट दर्ज करती है, उसके बाद से फतेहराम की पत्नी और उसके बच्चों की हर जगहों पर तलाश करती है, लेकिन इसके बावजूद भी उन सबका कहीं कुछ पता नहीं चलता है। इसलिए पुलिस अब फतेहराम के मोबाइल नंबर का सीडीआर निकालती है कि शायद उससे पुलिस को कोई सबूत मिल सके। लेकिन पुलिस जब फतेहराम के मोबाइल का सीडीआर चेक करती है तो उसमें भी कोई ऐसा संदिग्ध नंबर नहीं मिलता है जिस पे पुलिस वालों को कोई शक जाए। और देखते ही देखते आखिरकार लगभग एक सप्ताह का समय गुजर जाता है। जब एक सप्ताह का समय गुजर जाता है, फतेहराम की पत्नी और उसके बच्चों का कुछ पता नहीं चलता है। एक सप्ताह बाद फतेहराम फिर से थाने में जाता है और अपने परिवार के बारे में पुलिस से पूछताछ करता है। पुलिस फतेहराम को जवाब देती है कि हम तुम्हारे परिवार की हर जगहों पर तलाश कर रहे हैं। दरअसल हमने तुम्हारे मोबाइल नंबर का सीडीआर भी चेक किया, लेकिन उस सीडीआर से भी हमें कुछ नहीं मिला।
पुलिस जैसी इस तरह की बातें फतेहराम से कहती है तो फतेहराम पुलिस वालों को जवाब देता है कि साहब, मेरी पत्नी मेरा मोबाइल नहीं चलाती थी, बल्कि मेरे पत्नी के पास खुद उसका मोबाइल था। लेकिन फतेहराम जैसे इस तरह की बातें पुलिस वालों से कहता है तो पुलिस भी फतेहराम के ऊपर गुस्सा आ जाती है और पुलिस गुस्से में फतेहराम से कहती है कि तुमने ये बात हमें पहले क्यों नहीं बताया। तब जाकर के फतेहराम अपनी पत्नी का मोबाइल नंबर पुलिस को देता है। पुलिस जब मेहर के मोबाइल नंबर का सीडीआर निकालती है तो आखिरकार उस सीडीआर में एक ऐसा नंबर मिलता है जिसमें मेहर पिछले कई महीनों से लगातार बातचीत करते आ रही थी। पुलिस जब उस नंबर का डिटेल्स निकालती है तो मालूम चलता है कि वो नंबर किसी कृष्णा कुमार के नाम पर रजिस्टर्ड है। कृष्णा, जिसकी उम्र है लगभग 24 साल, जो हरियाणा प्रदेश के सिरसा जिले के अंतर्गत आशाखेड़ा गांव का रहने वाला है। पुलिस इसी सीडीआर के आधार पर 19 अगस्त 2014 को कृष्णा के घर पे पहुंच जाती है और फिर कृष्णा को उसके घर से अपने कस्टडी में लेकर थाने में आ जाती है और फिर पुलिस कृष्णा से मेहर और उसके बच्चों के बारे में पूछताछ करती है। पहले तो कृष्णा कहता है कि साहब, मेहर और उसके बच्चों के बारे में मुझे कुछ नहीं मालूम है, लेकिन पुलिस जैसे ही अपना सख्ती दिखाना शुरू करती है, अब कृष्णा के सामने भी कोई रास्ता नहीं बचता है और आखिरकार मजबूर होकर अपनी सच्चाई कबूल कर लेता है। कृष्णा कहता है कि साहब, मेहर और उसके दोनों बच्चे कुछ दिन पहले ही इस दुनिया को छोड़ के जा चुके हैं। लेकिन कृष्णा जब इस हत्या की पूरी कहानी बताता है तो वाकई में इसे सुनने के बाद किसी को भी अपने कानों पे यकीन ही नहीं होता है। मेहर, जो चूरू जिले के पुंसीसर गांव का रहने वाला महेंद्र की बेटी है। महेंद्र जो बेहद ही गरीब परिवार से है। महेंद्र मेहर की शादी साल 2008 में फताराम से कर देता है। फताराम जब मेहर से शादी कर अपने घर लेकर आता है, अपनी पत्नी को पाकर बहुत खुश होता है। मेहर जो भले ही गरीब परिवार से थी, लेकिन देखने में बेहद ही खूबसूरत। फताराम अपनी पत्नी को पाकर खुश तो हो जाता है, लेकिन मेहर को खुशी नहीं होती है, क्योंकि मेहर ने जैसे अपने सपनों का राजकुमार सोचा था, फताराम वैसा नहीं था। फताराम जो देखने में बेहद ही सीधा साधा और लोगों से बहुत कम बातचीत करने वाला, इसके बावजूद भी मेहर अपने पति के साथ रहने लगती है। समय जब गुजरने लगता है, जैसे ही चार साल का समय गुजरता है, फताराम के दो बच्चे भी हो जाते हैं, जिसमें एक बेटा और एक बेटी। लेकिन जैसे ही दो बच्चे घर में आ जाते हैं, फतेहराम के घर में खर्चा बढ़ जाता है। खर्चा तो बढ़ जाता है, लेकिन फतेहराम के आमदनी में कुछ खास इजाफा नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से घर में परेशानियां बढ़नी शुरू हो जाती है। जब घर के माली हालत काफ़ी बिगड़ जाता है, एक दिन मेहर अपने पति को एक सुझाव देती है कि क्यों ना मैं भी तुम्हारे साथ मेहनत मजदूरी करने चलूं।
लेकिन मेहर जैसी इस तरह की बातें अपने पति से कहती है तो फतेहराम भी अपनी पत्नी को समझाते हुए कहता है कि ये कभी नहीं हो सकता है, क्योंकि हमारे खानदान में आज तक किसी महिला ने घर से बाहर कदम नहीं रखा है। फतेहराम जब ऐसी बातें कहता है तो मेहर अपने पति को एक सुझाव देती है कि अगर ऐसी बात है तो क्यों ना हम इस जगह को छोड़ देते हैं और किसी अनजान जगह पे चलते हैं और फिर वहाँ पे हम दोनों मिल करके पैसा कमाएंगे, जिसकी वजह से हमारे बच्चों के एक बेहतर भविष्य भी हो सकता है। मेहर की ये सुझाव फतेहराम को भी पसंद आ जाती है और अगले ही दिन फतेहराम अपनी पत्नी और दोनों बच्चों को लेकर हरियाणा के पन्नीवाला गांव में चला जाता है और फिर पन्नीवाला गांव में एक किराए का कमरा ले लेता है। उसके बाद से मेहर और उसकी दोनों पत्नी लेबर मजदूरी का काम करने लगते हैं। मेहर और उसका पति जहाँ पे काम करते हैं वहीं पे राजमिस्त्री का काम कृष्णा कुमार भी करता है। कृष्णा कुमार भी काम के सिलसिले में ही यहाँ पे आया था। मेहर जब कृष्णा के साथ में लेबर का काम करने लगती है, कृष्णा जब पहली बार मेहर को देखता है तो मेहर की खूबसूरती देख उसका दीवाना हो जाता है। कृष्णा को अपने आंखों पे यकीन ही नहीं होता है कि एक इतनी खूबसूरत महिला लेबर का काम कैसे कर सकती है। कृष्णा मेहर के नज़दीक आने की कोशिश करता है। मेहर के नज़दीक आने के लिए कृष्णा मेहर के कामों की ढेरों सारी तारीफ करता है। मेहर भी जब अपने काम की तारीफ सुनती है, सुनकर मेहर को भी काफ़ी अच्छा लगता है। कृष्णा मेहर के करीब जाने के लिए उससे देवर भाभी का रिश्ता जोड़ लेता है। जब दोनों के बीच में देवर भाभी का रिश्ता जुड़ जाता है, इसी रिश्ते के जरिए कृष्णा मेहर से काफ़ी हंसी मजाक भी करता है। हंसी मजाक में कभी-कभी कुछ ऐसी बातें कह देता है जिसे सुनकर मेहर को भी समझने में देर नहीं लगता है कि कृष्णा चाहता क्या है। दरअसल तब तक मेहर भी कृष्णा को पसंद कर चुकी थी और आखिरकार ना चाहते हुए भी मेहर और कृष्णा के बीच में अवैध संबंध बनना शुरू हो जाता है। एक बार जब यह सिलसिला शुरू होता है, इस बात की जानकारी मेहर के पति फतेहराम को कभी मालूम ही नहीं चलता है। लगभग कई महीनों तक यह सिलसिला चलता है। लेकिन जैसे ही कुछ महीने का समय गुजर जाता है, एक दिन फतेहराम अपनी पत्नी से कहता है कि हमें गांव से आए हुए काफ़ी दिन हो गया, क्यों ना कुछ दिन के लिए गांव चलते हैं। गांव जाने की जब बात कहता है तो इसे सुनकर मेहर भी कृष्णा को लेकर के चिंतित हो जाती है। मेहर कृष्णा से मुलाकात करती है और कहती है कि मेरा पति गांव जाने की बात कह रहा है और मैं तुमसे अलग नहीं रह पाऊंगी। मेहर जैसी इस तरह की बातें कृष्णा से कहती है तो कृष्णा भी कहता है कि इसमें चिंता करने की क्या बात है, कुछ दिनों के बाद है, उसके बाद तुम वापस चले ही आओगी। लेकिन मेहर कहती है कि मैं तुम्हारे बगैर एक पल नहीं रह सकती हूँ। कृष्णा कहता है कि मेरा भी बिल्कुल वही हाल है, लेकिन अगर तुम नहीं जाओगी तो तुम्हारे पति को तुम्हारे ऊपर शक हो जाएगा।
कृष्णा मेहर को सुझाव देता है कि मैं तुम्हारे लिए एक मोबाइल ला देता हूँ और फिर इसी मोबाइल के ज़रिए हम दोनों एक दूसरे से बातचीत करेंगे। कृष्णा का ये सुझाव मेहर को भी पसंद आ जाता है, लेकिन मेहर कृष्णा से कहती है कि जब तुम वो मोबाइल लाना तो मेरे पति के सामने देना, जिससे हम दोनों के ऊपर उसको शक ना हो। होता भी बिल्कुल सेम यही है। कृष्णा मार्केट में जाता है, एक मोबाइल खरीद कर लाता है और फताराम के सामने ही वो मोबाइल मेहर को गिफ्ट के तौर पे देता है। उसके बाद से फताराम अपनी पत्नी और बच्चों को लेकर गांव चला जाता है। लेकिन मेहर और कृष्णा जैसे ही दोनों एक दूसरे से अलग होते हैं, दोनों एक दूसरे के बगैर रह ही नहीं पाते हैं। जब दोनों एक दूसरे से फ़ोन के जरिए बातचीत करते हैं, मिलने के लिए बेचैन हो उठते हैं। एक दिन मेहर कृष्णा से कहती है कि मैं तो एक औरत हूँ, मैं घर से बाहर नहीं आ सकती हूँ, लेकिन तुम तो मुझसे मिल सकते हो ना। मिलने की जब बात कहती है, कृष्णा भी मेहर से मिलने के लिए तैयार हो जाता है और उससे मिलने के लिए उसके गांव चला जाता है और उसके गांव में ही जाकर काम करने लगता है। कृष्णा जब मेहर से मिलने के लिए उसके घर पे जाता है, कृष्णा को अपने घर पे फताराम जब देखता है, फताराम भी कृष्णा को देखकर काफ़ी खुशी नहीं होता है, बल्कि बेहतर तरीके से उसकी मेहमान नवाजी भी करता है। कृष्णा मेहर से मिलने के लिए उसके गांव तक पहुंच तो जाता है, लेकिन दोनों को कभी मौका ही नहीं मिल पाता है कि दोनों एक दूसरे से मुलाकात कर पाए। फताराम जो कि मजदूरी का तो काम करता ही था, साथ ही साथ लोगों के शादी ब्याह में खाना बनाने का भी काम करता था। इसलिए अब फताराम जब भी शादी ब्याह में खाना बनाने के लिए जाता है, रात में मेहर को मौका मिल जाता है। उस रात को कृष्णा को अपने घर पे बुला लेती है और उसके बाद से कृष्णा और मेहर का फिर से पहले जैसे ही मुलाकात होना शुरू हो जाता है। दोनों एक दूसरे से छुप छुप करके मिलते तो हैं। समय जब गुजरता है, मेहर को अच्छा नहीं लगता है। मेहर एक दिन कृष्णा से कहती है कि हम यूं कब तक छुप छुप करके मिलते रहेंगे, दरअसल मुझे यहाँ से हमेशा के लिए कहीं दूर लेकर के चलो। दूर जाने की जब बात कहती है, कृष्णा भी उसे अपने साथ ले जाने के लिए तैयार हो जाता है और फिर दोनों घर छोड़ करके भागने के लिए एक षड्यंत्र बना देते हैं। और इसी षड्यंत्र के तहत 8 अगस्त 2014 को रात्रि के वक्त मेहर का पूरा परिवार जब खाना वाना खा करके सो जाता है, आधी रात को मेहर अपने दोनों बच्चों को लेकर घर से बाहर निकलती है और अपने ही गांव के तालाब पे पहुंच जाती है, जहां पे कृष्णा पहले से अपनी बाइक लेकर उन सबका इंतज़ार कर रहा था। मेहर जैसे ही कृष्णा के पास जाती है, कृष्णा मेहर उसके दोनों बच्चों को अपने बाइक पे बिठाता है और वहाँ से राजस्थान के संगरिया कस्बे में चला जाता है और संगरिया के ही रेलवे स्टेशन पे मेहर के साथ रहने लगता है। कृष्णा मेहर को अपने साथ घर लेकर के नहीं जाता है, क्योंकि कृष्णा को डर सताता है कि अगर उसे अपने घर लेकर के जाता है तो इधर फताराम कहीं पुलिस को लेकर उसके घर पे ना पहुंच जाए।
कृष्णा मेहर को लेकर के रेलवे स्टेशन पर रहने लगता है। जैसे ही कुछ दिन का समय गुजरता है, फतेराम को अब समझ में नहीं आता है कि मेहर को लेकर अब जाए कहाँ पे। दरअसल कृष्णा अब मेहर को लेकर बुरी तरीके से फंस चुका था, इसलिए अब कृष्णा मेहर को समझाता है कि क्यों ना मैं तुम्हें वापस घर छोड़ देता हूँ, जब मैं कुछ पैसे कमा लूँगा वापस तुम्हें लेकर के जाऊँगा। लेकिन घर जाने की जब बात कहता है तो मेहर उसे जवाब देते हुए कहती है कि मैं दोबारा किसी कीमत पे घर नहीं जाऊंगी, क्योंकि वापस अगर मैं घर गई तो मेरा पति मुझे ज़िंदा नहीं छोड़ेगा। एक बार जब मैं घर से बाहर निकल चुकी हूँ तो मैं हमेशा तुम्हारे साथ ही रहूँगी। कृष्णा को समझ में नहीं आता है कि अब वो करे क्या। मेहर को काफ़ी समझाने की कोशिश करता है, लेकिन मेहर कृष्णा की एक बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं होती है। जब दोनों को कोई रास्ता नहीं मिलता है तो मेहर कृष्णा से कहती है कि अगर हम साथ जी नहीं सकते हैं तो साथ मर तो सकते हैं ना। मैंने सुना है कि दो प्यार करने वाले अगर एक साथ ही इस दुनिया को छोड़ के जाते हैं तो अगले जन्म में दोनों एक साथ ही आते हैं। अगर हम दोनों एक साथ नहीं रह सकते हैं तो हम दोनों ही इस दुनिया को छोड़ देते हैं। मेहर जैसे इस तरह की बातें कृष्णा से कहती है, इसे सुनकर कृष्णा एकदम से डर जाता है। कृष्णा मेहर की बात नहीं मानता है, लेकिन मेहर एकदम से अपने जिद पर उतर जाती है। मेहर कृष्णा को छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं होती है। जब कृष्णा को भी लगता है कि मेहर अब उसका पीछा नहीं छोड़ेगी, इसलिए कृष्णा भी अब मेहर से पीछा छुड़ाने के लिए उसे इस दुनिया से हटाने का एक षड्यंत्र बना देता है। और इसी षड्यंत्र के तहत कृष्णा मेहर से कहता है कि दरअसल जो तुम कह रही हो बिल्कुल सही कह रही हो, हम दोनों जब एक साथ जी नहीं सकते हैं तो हम एक साथ ही इस दुनिया को छोड़ देते हैं। और इसी षड्यंत्र के तहत कृष्णा मेहर और उसके दोनों बच्चों को अपने साथ लेकर शाम के करीब सात बजे के आसपास कलुआना गांव के नज़दीक इंदिरा गांधी नहर के पास जाता है। वहां भी जाने के बाद कृष्णा मेहर को काफ़ी समझाता है कि जो हम कर रहे हैं शायद ठीक नहीं कर रहे हैं, लेकिन मेहर कहती है कि एक बार जो हमने सोच लिया है अब हम वही करेंगे। आखिरकार मेहर अपने छोटे बच्चे को गोद में ले लेती है, अपनी बेटी का हाथ पकड़ लेती है और कृष्णा से कहती है कि हम एक साथ ही नहर में छलांग लगा देते हैं। होता भी बिल्कुल ऐसी है। मेहर अपने बच्चे और बच्ची को हाथ पकड़कर नहर में छलांग लगा देती है, लेकिन कृष्णा को हिम्मत नहीं होती है। छलांग लगाने की वजह से मेहर और उसके दोनों बच्चों की नहर में डूब जाने की वजह से मौत हो जाती है। उसके बाद से कृष्णा वापस अपने घर चला आता है। वाकई में कृष्णा जब ये पूरी कहानी पुलिस वालों को बताता है, खास करके इसकी असलियत फताराम को जब मालूम चलता है तो फताराम पुलिस वालों से कहता है कि साहब कृष्णा सब कुछ झूठ बोल रहा है, दरअसल कृष्णा ने मेरी पत्नी और बच्चों की हत्या किया है। फिलहाल पुलिस ने कृष्णा को अपने कस्टडी में लेकर उसे जेल भेज दिया है। दोस्तों, इस पूरी घटना के बारे में आप क्या सोचते हैं? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।